नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल panditainchachi में। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी चीज़ जिससे दूर होंगे सभी कष्ट और भरेगी तिजोरी। जी हाँ दोस्तों, सोमवार की शाम शिव मंदिर से आप एक ऐसी चीज़ उठा लाएं जिससे आपके सारे कष्ट दूर होंगे। वो कौन सी चीज़ है जो आपको शिव मंदिर से उठाकर लाना है, दोस्तों आज हम ये बताएंगे। दोस्तों, अगर आपके जीवन में कोई बाधा है, धन संपत्ति को लेकर कोई समस्या रहती है या फिर कर्ज ही बना रहता है, तो सोमवार की शाम किसी भी शिव मंदिर में जाएं और ये उपाय आप करें तो आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। अब कौन सा उपाय है दोस्तों, वो हम बताने जा रहे हैं। सोमवार का दिन महादेव शिव का माना जाता है। वह अंत के कर्ता हैं और सृजन का आधार हैं। त्रिदेवों में अकेले महादेव ही हैं जिनकी मूर्ति से अधिक लिंग स्वरूप में पूजा की जाती है। महादेव शिव की पूजा में जंगली फल और अधिकतर ऐसी चीज़ें शामिल होती हैं जो सबसे अलग हैं। जैसे कि अन्य देवताओं की पूजा में आपको चढ़ाने के लिए फूल चाहिए होते हैं, लेकिन दोस्तों शिवलिंग पर चढ़ाने के लिए आपको फूल नहीं बल्कि पत्ती चाहिए होती हैं, वो भी भांग धतूरे और बेलपत्र की पत्तियां। इसलिए दोस्तों शिव जी महादेव कहलाते हैं क्योंकि उनकी पूजा के विधान सरल हैं। शिव मंदिर में दोस्तों आपको क्या काम करना है ये हम बताएंगे। भगवान शिव के शिवलिंग पर जल चढ़ाकर बेलपत्र चढ़ाना है। अगर आपके जीवन में कोई बाधा है, धन संपत्ति को लेकर समस्या रहती है या फिर कर्ज बना रहता है, तो सोमवार की शाम किसी भी शिव मंदिर में जाकर के आपको एक उपाय करना है। वो उपाय दोस्तों इसी बेलपत्र से जुड़ा हुआ है। सोमवार की शाम को आप शिव मंदिर में जाएं और शिवलिंग को प्रणाम करें और वहां पर चढ़ा हुआ एक बेलपत्र उठा लें। उसके बाद कर्पूर गौरम करुणावतारम स्तुति कहें। इसके बाद आपको यह बेलपत्र हृदय से लगाकर घर ले आना है। अब अगर आप धन आदि की समस्या से परेशान हैं तो उस बेलपत्र को तिजोरी में रख दें। अगर कोई मानसिक समस्या है तो पूजा घर में रखें और रोज पूजन करें। तीन हफ्ते में इसका परिणाम देखने को मिलेगा।
आपके घर में सकारात्मकता का प्रवाह होगा और आप खुद भी अपने आप में सकारात्मकता का अनुभव करेंगे। तो दोस्तों, सोमवार को ही आप ये उपाय कर लीजिएगा, जिससे कि आपकी मनोकामना जल्दी ही पूरी हो जाए। तो दोस्तों, कैसी लगी ये जानकारी? अगर पसंद आई हो तो हमारे चैनल panditainchachi को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों, यदि आप कमेंट करके जय महादेव लिखेंगे तो फिर आपकी मनोकामना पूरी होने में देर नहीं लगेगी। बोलो भोले बाबा की जय हो।